हेलो फैमिली, कैसे हो? स्वागत है Poke Trainer के एक नए वीडियो में। तो गाइज आज मैं आपको टिप्स एंड ट्रिक्स देने वाला हूं म्यूटू रेड के ऊपर, क्योंकि सभी को पता है आने वाला है shadow mewtwo. तो अभी कुछ स्पेशल टिप्स मैं आपको देने वाला हूं जिसको आपको फॉलो करना है जब आप रेड करने जाओगे, ठीक है, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये सब जो टिप्स है इसको आपको यूज करना है, ठीक है, गेम में यूज करना है, स्पेशली रेड के दिन। तो चलो गाइस वीडियो को शुरू करते हैं। चैनल में नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना एंड बेल नोटिफिकेशन में प्रेस कर देना। क्या कर रहे हो, जल्दी से 7000 सब्सक्राइबर गोल कंप्लीट करना है, कर दो। वीडियो में लाइक करना है, किस लिए लाइक करना है? shadow mewtwo के लिए। shadow mewtwo के लिए 500 लाइक आप लोगों को कंप्लीट करना है। और यहां पर सिर्फ shadow mewtwo नहीं, शाइनी भी मिलेगा, सब कुछ मैं आपको बताने वाला हूं, ठीक है। एंड गाइज डिस्क्रिप्शन में मेरा Instagram ID and Telegram group का भी लिंक मिल जाएगा। इंस्टाग्राम आईडी में जाके आपको फॉलो करना है एंड टेलीग्राम ग्रुप में जाके ज्वाइन होना है, ठीक है, हो जाना, जल्दी से हो जाना। तो गाइज अभी देखो, फर्स्ट ऑफ ऑल जो डेट है मैं आपको बता देता हूं, 27 एंड 28, ये दो दिन टीम रॉकेट जो जिम होता है, आप लोगों को पता है जो जिम अभी चल रहा है शैडो जिम ब्लैक कलर में, वैसे ही जिम होगा जहां पर 5 स्टार रेड में आएगा shadow Mewtwo, okay, shadow Mewtwo. तो गाइस पहले ही बता दूं, जो shadow mewtwo आने वाला है उसका डिफेंस एंड अटैकिंग पावर बहुत ही तगड़ा होने वाला है। अभी तक आप लोगों ने जो 5 स्टार रेड किया है तो उसको भूल जाओ, क्योंकि जो shadow mewtwo का जो रेड होने वाला है वो बहुत ही खतरनाक होने वाला है गाइस। उसको डिफीट करना मतलब बहुत ही मुश्किल है। सिर्फ डिफीट करना नहीं, यहां पर आप 20, अ, मतलब प्लेयर्स मिलके रेड करके डिफीट कर सकते हो, लेकिन उसको कैच करना भी बहुत ही मुश्किल है, बहुत ही मुश्किल। तो गाइज अभी मैं आपको बताने वाला हूं, यहां पर मैं आपको कुछ टिप्स दूंगा, सबसे इंपॉर्टेंट चीज, ठीक है। अभी ध्यान से सुनो वीडियो को। अभी देखो गाइज, यहां पर हमें जब आप, अ, शैडो रेड कर रहे हो या टीम रॉकेट के साथ फाइट कर रहे हो, अभी आपको मिल रहा है, अ, शैडो श्रेड, ठीक है। अभी ये शैडो श्रेड बनता है प्यूरिफाइड जेम। अभी बहुत लोगों का मुझे, अ, कमेंट आता है कि भाई 10 प्यूरिफाइड जेम हो चुका है, उससे, अ, ज्यादा नहीं हो रहा है, मतलब स्टोर में नहीं आ रहा है। तो गाइस 10 से ज्यादा आपके पास होगा भी नहीं। तो अभी आपको क्या करना है, अभी आपको कुछ नहीं करना है। 10, अ, शैडो श्रेड हो गया है, अभी उसको रख दो। रेड कितना दिन होने वाला है, रेड होने वाला है 2 दिन, ठीक है, 27 एंड 28। अभी आपको क्या करना है, जब आप 27 में रेड करोगे तो वहां पर आप प्यूरिफाइड जेम को यूज करना, हाँ आपको यूज करना है, ठीक है। क्यों करना है वो भी मैं वीडियो में बताता हूं, वीडियो देखते रहो। तो आपको वहां पर यूज करना है, जब वो थोड़ा थोड़ा करके कम हो जाएगा, मतलब 10 था 8 हो चुका है प्यूरिफाइड जेम, तब आपको क्या करना है, फिर से टीम रॉकेट के साथ फाइट करना है एंड शैडो रेड करना है। शैडो रेड में तो आपको वैसे ही मिलेगा श्रेड, फिर से आपको कलेक्ट करना है। ऐसे 2 दिन आपको ये काम करना है, 27 एंड 28। और गाइज एक चीज मैं आपको बता दूं, जब भी आप, अ, शैडो रेड करने जाओ, मतलब म्यूटू का रेड करने जाओ, आपको प्यूरिफाइड जेम यूज करना है। यहां पर कंजूसी मत करो। बहुत लोग मुझे कमेंट करते हैं कि भाई अगर मैंने यूज नहीं किया, जो मतलब रेड में तो 20 बंदा रहेगा, वहां पर अगर मतलब 15 बंदे भी प्यूरिफाइड जेम को यूज करते तो होगा नहीं।
ट्वेंटी बंदे ही अगर प्यूरिफाइड जेम को यूज करोगे तो वो सबसे ज्यादा अच्छा होगा, ठीक है। कौन कर रहा है वो छोड़ दो, आपको प्यूरिफाइड जेम यूज करना है वहां पर। अभी देखो रेड बैटल जो होता है, रेड बैटल में लेफ्ट साइड में बिल्कुल टॉप में, ठीक है, टॉप मतलब ऊपर लेफ्ट साइड में एक प्यूरिफाइड जेम का बटन आएगा, वो अभी तक एनेबल नहीं हुआ है। जब shadow raid आएगा, मतलब म्यूटू का, नॉर्मल shadow raid नहीं, म्यूटू का जब shadow raid आएगा वहां पर एनेबल हो जाएगा, सिर्फ आपको वहां पर क्लिक करना है एंड वो एक्टिवेट हो जाएगा। तो इससे होगा क्या, इससे म्यूटू का जो डिफेंसिव एंड अटैकिंग पावर है वो बिल्कुल डिक्रीज हो जाएगा, बिल्कुल नहीं मतलब थोड़ा थोड़ा करके डिक्रीज होगा, ठीक है। जितने बंदे यूज करेंगे वो सबसे ज्यादा अच्छा होगा, लेकिन आपको जरूर यूज करना है, आपको यूज करना है, क्योंकि गाइस जब उसका defensing and attacking power purified gem से कम होगा तो जब आप कैच करने जाओगे, मतलब मान लो कि आपका shadow mewtwo डिफीट हो चुका है, अभी आपको कैच करना है, तो जब आप कैच करने जाओगे तब आपका बहुत ही हेल्प होगा कैच करने में, ठीक है। तो गाइस आपको प्यूरिफाइड जेम यूज करना है। तो सिंपल यही ट्रिक्स है, आपको इसको यूज करना है। मतलब समझ लो कि जब भी आप shadow raid करने जाओ प्यूरिफाइड जेम को यूज करो एंड रेड पास। हाँ गाइज अभी मैं आपको बता देता हूँ, अभी ज्यादा करके रेड मत करो, रेड पास को कलेक्ट करो। डेली आप जो जिम है, जिम में आप pokemon को रखो, डेली रखना मैंडेटरी है, क्योंकि हमें वहां से पोके कॉइन्स मिलेगा एंड वो पोके कॉइन से आप रेड पास को परचेस कर पाओगे जब आप म्यूटू का रेड करोगे। तो अभी से कॉइन्स को कलेक्ट करना शुरू कर दो, अभी भी टाइम है, ठीक है। कॉइन्स को कलेक्ट करो एंड रेट थोड़ा सा कम करो, चाहे तो आप एक करके रेट करो जो हमें फ्री में मिलता है, सिर्फ वो यूज करो एंड कोई भी रेड पास को यूज मत करो। जब म्यूटू का रेड आएगा तब जाके आप बिंदास से रेड कर लेना, ठीक है। तो गाइस यही था टोटल टिप्स, इसको फॉलो करो, आपका भी म्यूटू रेड बहुत ही मक्खन जैसा स्मूथली चलेगा, ठीक है, कोई टेंशन मत लो। एंड गाइस लोकेशन भी बता दूंगा, उसका भी वीडियो जरूर आएगा, ठीक है। तो चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब कर देना वो लोकेशन का वीडियो देखने के लिए, एंड वीडियो में लाइक जरूर करना। लाइक अगर करोगे तो अच्छा लोकेशन बता दूंगा। 500 लाइक एम जल्दी से कंप्लीट कर दो। चलो टाटा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।